Friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बोट नेक की कटिंग जो है वो कैसे करते हैं ये आज हम देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने ये पेपर लिया है। पेपर के ऊपर मैं आपको बता देती हूँ कि बोट नेक की कटिंग जो है वो कैसे करते हैं। अभी ये बोट नेक जो है वो हम क्रॉप टॉप के लिए भी बना सकते हैं। यहाँ पे हमें 3.5 इंच पे हमें एक मार्किंग करनी है। गला लिया हमने बोट नेक के लिए 3.5 इंच पे गले की चौड़ाई, 6 इंच पे हम शोल्डर लेंगे। यहाँ पे हमें आर्मोल लेना है 5 इंच पे। जैसे हम क्रॉप टॉप की कटिंग करते हैं तब इस तरह से लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बोट नेक बनाना सिखाऊंगी। यहाँ पे हमें 1.5 इंच पे एक मार्किंग करनी है और यहाँ पे हमें इस तरह से आर्मोल की गोलाई देनी है। उसके बाद जैसे यहाँ पे हमें क्रॉप टॉप की लंबाई लेनी पड़ती है तो यहाँ से यहाँ तक हम बोट नेक के लिए गले की चौड़ाई लिए हमने 3.5 इंच पे, शोल्डर लिया हमने 6 इंच पे, यहाँ से यहाँ तक हमने 5 इंच लिया है जो आर्मोल है, यहाँ से यहाँ तक हमने 1.5 इंच पे गोलाई दी है। और यहाँ पे हमें 3.5 इंच पे एक मार्किंग करनी है जो गले की चौड़ाई लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम इस तरह से गले की चौड़ाई लेते हैं। यहाँ पे हमने इसका स्क्वायर बनाया है। अभी स्क्वायर बनाने के बाद जैसे यहाँ पे हमें 1.5 इंच पे एक मार्किंग करेंगे। अभी 1.5 इंच पे मार्किंग करने के बाद इस तरह से हमें ये बोट नेक जो है वो बनाना है। तो यहाँ पे हम इस तरह से एक गोलाई देते हैं और यहाँ पे हम बोट नेक की कटिंग कर लेते हैं। जब हम क्रॉप टॉप की कटिंग करते हैं तब हमें इसी तरह से ये बोट नेक जो है वो बनाना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे मैं आर्मोल भी कटिंग करके बता देती हूँ। और यहाँ पे हमें ये बोट नेक जो है इस तरह से कट करना है।
जब भी हम क्रॉप टॉप की कटिंग करते हैं या दूसरा जो टॉप होता है उसके लिए हम जैसे बोट नेक बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे हमें गले की चौड़ाई जो है वो 3.5 इंच पे रखनी है, क्योंकि उसका शोल्डर जो है वो कम आता है। तो 3.5 इंच पे हम बोट नेक की चौड़ाई लेंगे और 3.5 इंच हम लंबाई लेंगे। जैसे ज़्यादा इसकी चौड़ाई और लंबाई जो होती है बोट नेक की वो कम ही रहती है, तो इसीलिए हमें ये शोल्डर जो है, शोल्डर हमारा 6 इंच था इसलिए हमने 6 इंच लिया है और यहाँ पे हमने ये आर्मोल की गोलाई दी है। तो इस तरीके से आपको जो बोट नेक जब भी कटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको इस तरीके से कट करना है। अब देखिए यहाँ पे हमने जब क्रॉप टॉप कटिंग करते हैं तो इस तरीके से करते हैं, लेकिन दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे हमें गला कैनवास पेपर के ऊपर कट करना है तो इसे भी हमें इस तरह से कट कर लेते हैं। यहाँ पे हमें 3.5 इंच पे बोट नेक की चौड़ाई लेनी है और 3.5 इंच पे हमें इसकी लंबाई लेनी है। तो इस तरीके से हमें इसका बॉक्स बनाते हैं। यहाँ पे आपको इस तरह से 1.5 या 2 इंच लेना है, जैसे भी आपकी गले की चौड़ाई होगी उस तरीके से आपको लेना है और यहाँ पे इस तरह से इसमें आपको मिलाना है। जैसे हम जब भी कैनवास पेपर के ऊपर इसकी कटिंग करते हैं तो हमें इस तरह से लेना है और यहाँ हमें आधा या 1 इंच जो भी आपको ब्रॉडनेस चाहिए गले की उतनी आपको एक्स्ट्रा रखनी है। ये देखिए यहाँ पे हमने इस तरीके से इसको कट करना है। यहाँ पे हमारा ये बोट नेक जो है इस तरह से आता है। ये देखिए, अब देखिए मैं आपको कपड़े के ऊपर रख के दिखाती हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये वाइट है। ये देखिए यहाँ पे हमारा जो बोट नेक है ये इस तरह से आता है और यहाँ पे जब भी हम क्रॉप टॉप की कटिंग करते हैं तो यहाँ पे हमें इस तरह से लेना पड़ता है, जो हमें शोल्डर मैंने आपको बताया है कैसे लेना है। और यहाँ पे बोट नेक की कटिंग भी मैंने आपको दिखाई है और यहाँ पे आपको आर्मोल की कटिंग भी मैंने आपको दिखाई थी। अब देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह से ये बोट नेक जो है, यहाँ पे हमारा टॉप का जो बोट नेक आता है तो इस तरह से आता है। तो मैंने आपको बोट नेक की कटिंग कैसे करनी है ये मैंने आपको बताया है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.